Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी class 12th Hindi elective अगर आपका सब्जेक्ट है तो बहुत डिमांड आ रही थी बच्चों की कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं जो आ सकते हैं वो बता दो। तो भाई देखो, मैं आपको कुछ बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। हो सकता है यहां से आपको बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिल जाए। अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, बहुत ही कम टाइम बच रहा है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, एक तो आप ये जो मैं करवा रहा हूं आज की ये वीडियो, इसको पूरा अच्छे से देख लेना। one shot video है, अंतरा और अंतराल समझ लो, पूरी हिंदी इलेक्टिव आपका जो सब्जेक्ट है उसमें से जो छठे हुए कुछ क्वेश्चन है वो करवाऊंगा। ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, लिमिटेड करवाऊंगा। इसके साथ साथ जो हम सैंपल पेपर करवा रहे हैं, प्रैक्टिस पेपर, वो वीडियो पूरी देख लो शुरू से एंड तक, जो जो उसमें बताया जा रहा है ध्यान से सुन लो, उससे बाहर शायद ही कुछ आए। तो I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और इसके अलावा अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो class 12 ESP new group search मारकर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको नोट्स पढ़ने हैं तो हमारी वेबसाइट www.eklavyastudypoint.com को विजिट करें। बाकी हमने चैप्टर्स की समरी बहुत छोटी छोटी बना रखी है क्लास 12th के लिए, जो आपकी हिंदी इलेक्टिव सब्जेक्ट है और हिंदी कोर के स्टूडेंट हो तो भी हमने बना रखी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको काव्य खंड से स्टार्ट करवाते करवाते आगे लेके चलूंगा। ठीक है, काव्य खंड से हम स्टार्ट करेंगे और उसके बाद हम आगे जाएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन, तो हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, देवसेना की हार व निराशा के क्या कारण है? तो देखो, देवसेना जो है वो मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है, हम सभी जानते हैं। और हूणों के आक्रमण में उनका सारा परिवार नष्ट हो जाता है, ये भी आपको पता है। और वो स्कंदगुप्त से बहुत प्रेम करती है, परंतु स्कंदगुप्त जो है वो मालवा की धन कुबेर की कन्या विजया को प्रेम करता है, इसलिए वो उससे मतलब नहीं कर पाता वापस। तो भाई देवसेना को बहुत निराशा मिलती है। और जीवन का जब अंतिम क्षण होता है तो उस टाइम पे जो स्कंदगुप्त है वो उससे प्रणय निवेदन करता है, यानी कि प्यार का इजहार करता है, पर वो फिर उसको नकार देती है देवसेना। और उसे अपने आप को कमजोर जानते हुए भी मुसीबतों और कठिनाइयों का डटकर सामना किया। वो जानती थी वो कमजोर है, लेकिन फिर भी वो लड़ती रही, परंतु वो हार गई। और इस प्रकार प्रेम में जो उसको असफलता मिली और जो जीवन में उसको दुख दर्द मिले, यही उसकी निराशा का कारण है। दूसरा, कवि ने आशा को बावली क्यों कहा है? तो देखो, कवि ने आशा को बावली इसलिए कहा है क्योंकि वह मनुष्य को यथार्थ से दूर स्वप्न के संसार में ले जाते हैं। अगर आप आशा में रहते हो तो आप रियलिटी को छोड़कर और आप जो है एक आशा में रहने लगते हो, और बहुत सारी आकांक्षाएं जागती है हमारे मन में। तो आशा की डोर को पकड़कर हम बहुत सारे सपने सजाते हैं असंख्य, वो सपने पूरे हो या ना हो, और वो सपने और आकांक्षाओं को पूरे करने के लिए हम बहुत परेशान भी होते हैं। और इसी तरीके से देवसेना के मन में भी आशा थी कि भाई एक दिन स्कंदगुप्त उसके प्रेम को मान लेगा, पर ये आशा जो है उसको बावला बनाकर ही रखती है। सो ये हो जाएगा।
उड़ते खग बरसाती आंखों के बादल में क्या विशेष अर्थ व्यंजित है? देखो मैं आपको अंतरा और अंतराल कंप्लीट सिलेबस करवा रहा हूं, जो important question है आपकी दोनों बुक्स। इसके बाद आपको बस जो देखना है वो है कि हमारे सैंपल पेपर्स, और कुछ करने की जरूरत नहीं है। उड़ते खग से मतलब है कि जो प्रवासी पक्षी होते हैं या जो दूसरे देशों से लोग आते हैं वो यहाँ पर आ सकते हैं, यहाँ पर उनकी संस्कृति सुरक्षित रहती है, यहाँ पर भी भारत में आकर उनको अपने घर परिवार जैसा ही माहौल मिलता है। बरसाती आंखों के बादल का मतलब है यहाँ के जो भारत के लोग हैं दूसरों का दुख दर्द समझते हैं, अपना समझते हैं। हमारे देश में बहुत ही प्रेम और करुणा है। आकाश बादल कर ब, आकाश बदल कर बना मही में आकाश और मही शब्द किन की ओर संकेत करते हैं? तो देखो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई जो आ रखे हैं ये सारे। तो आकाश जो है वो कवि की स्वर्गीय पत्नी की ओर तथा मही जो है वो नववधु के वेश में सजी जो उसकी बेटी है सरोज उसकी तरफ बता रहा है। कवि की पुत्री विवाह पर बहुत सुंदर लग रही थी। कवि को लगता है कि मानो उसकी पत्नी का ही सौंदर्य आकाश से उतरकर सरोज के रूप में दिख रहा हो और बहुत ज्यादा सुंदरता उसके अंदर से झलक रही थी। दूसरा क्वेश्चन, वह लता वहीं की जहां कली तू खिली, ये पंक्ति में क्या बताया जा रहा है? तो इस पंक्ति में यह बोला जा रहा है कि वह लता वहीं की थी जहां पर वह कली बनकर खिली, यानी कि इसमें यह बताया जाता है कि सरोज जो थी वो अपने ननिहाल में ही रही बचपन से, उसका पालन पोषण सब वहीं हुआ, उसी के ही ननिहाल के ही कुल में जो है वो कली के रूप में विकसित हुई और जिसमें उसकी माँ एक लता थी, ठीक है, उसकी माँ भी वहीं पर जन्मी होगी भाई, उसकी बेटी यानी कि सरोज भी वहीं पर रही। सो इसीलिए लाइन कही गई है कि वह लता वहीं की जहां कली तू खिली। आगे अगला क्वेश्चन है, दीप अकेला के प्रतीकार्थ को स्पष्ट करते हुए यह बताइए कि उसे कवि ने स्नेह भरा, गर्व भरा एवं मदमाता क्यों कहा? तो देखो दीप अकेला का मतलब है कि व्यष्टि यानी कि व्यक्तिगत जो सत्ता होती है, जो एक आदमी है, जो एक व्यक्ति है, तो दीप को यहाँ पर एक सर्वगुण संपन्न मनुष्य के रूप में बताया गया है और इस व्यक्ति में स्वतंत्रता, मौलिकता और रचनात्मकता की अद्वितीय विशेषताएं हैं। इसमें अंधकार से लड़ने की शक्ति भी है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मतलब अपनी शक्ति और गुणों पर अगर ये अहंकार करता है, कोई व्यक्ति ज्यादा गुणवान है और अगर वो अहंकार करता है तो ये भाई मतलब गलत भी हो सकता है उसके साथ। फिर दूसरा प्रश्न है, यह दीप अकेला पर इसको भी पंक्ति को दे दो के आधार पर व्यष्टि का समष्टि में विलय क्यों और कैसे संभव है? व्यष्टि यानी कि व्यक्ति, समष्टि यानी कि समाज। तो दीप व्यक्ति का प्रतीक है यहाँ पर, यानी कि जो पंक्ति है वो समाज का प्रतीक है। अगर व्यक्ति समाज के साथ मिल जाता है, कोई सर्वगुण संपन्न व्यक्ति है, वो अगर समाज के लिए कुछ करता है तो समाज आगे बढ़ेगा, तो देश आगे बढ़ेगा, ये बताया गया है। फिर है क्षण के महत्व को उजागर करते हुए एक बूंद कविता का मूल भाव बताइए। मतलब एक बूंद जो कविता है उसमें क्षण का क्या मतलब है? तो देखिए, शाम के समय समुद्र में एक बूंद उछलती है, फिर वापस समुद्र में मिल जाती है और एक क्षण के लिए ही वो सूर्य की रोशनी के उस पर आती है। तो बूंद एक क्षण में ही सूरज की लाल रोशनी में रंग कर चमक उठी। इसी प्रकार विराट की निराकार सत्ता के समक्ष मानव के लघु में मधुर मिलन के प्रकाश से प्रदीप्त जो क्षण आते हैं, वही इसे नश्वरता के बोध से मुक्त करके आत्मबोध से भर देते हैं। यानी कि एक क्षण की भी वैल्यू होती है, वो एक क्षण आपके भी जीवन में कभी भी आ सकता है जहां पर आप हो सकता है आपका जीवन रंगीन हो जाए और उसी के अगले क्षण आप वापस विराट समुद्र में मिल सकते हो। आगे बढ़ते हैं। और कविताएं पढ़ते रहने से आम बोर आवेंगे में ये क्या व्यंग्य बता रखा है? तो वसंत आया से ये क्वेश्चन है आपका। कवि कहता है कि उसे कविताएं पढ़कर ही पता चला था कि ढाक के ढहकते जंगल होते हैं, आम पर पेड़, ठीक है, आम के पेड़ पर आते बोर भी होते हैं जब मतलब वसंत आता है। और आधुनिक मनुष्य कविताओं से ही जान पा रहा है प्रकृति के बारे में। हमारा प्रकृति से रिश्ता ही टूट चुका है, ठीक है। हमें पुस्तकीय ज्ञान मिल रहा है, किताबों का ज्ञान मिल रहा है, प्रत्यक्ष हमने कभी नहीं देखा ये सब। सो ये बताया जा रहा है। फिर वसंत आया कविता में कवि की चिंता क्या है? तो कवि की चिंता यही है कि आज का जो मॉडर्न इंसान है, जो मनुष्य है, वो प्रकृति से टूटता जा रहा है, उसका नाता जो है, ठीक है। अब हमें ये नहीं पता चलता कौन सी ऋतु आ रही है, ठीक है, क्योंकि हम बस कैलेंडर देखते हैं, उसी से ही पता चलता है। वसंत ऋतु कैसे आती थी पहले लोगों को पता होता था कि क्या होता है प्रकृति में, क्या बदलाव आते हैं, पत्ते गिरते हैं पेड़ों से, कोयल कूकती है, फूल खिलते हैं, ठंडी हवा चलती है, पलाश के जंगल से मानव को कोई मतलब ही नहीं है भाई ये सब चीजों से। यही कवि की चिंता है। गीतावली के पद पर, जो गीतावली का पद है जननी निरखती बान धुनहिया, इसका जो है इस पर क्या बताया जा रहा है कि राम के वन गमन के पश्चात मां कौशल्या की मनोस्थिति कैसी थी। तो देखिए, राम जब वन गमन के लिए जाते हैं तो राजा दशरथ की मृत्यु हो जाती है, हमें पता है। ऐसे में माता कौशल्या बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती हैं। घर में वो इधर उधर जाती हैं, जहां भी भगवान श्री राम के बचपन की कोई वस्तु उन्हें दिखती है तो उन्हें राम की याद सताने लगती है। वे राम के बचपन के दिनों के खेलने वाले धनुष बाण को देखकर उठा लेती हैं, बार बार राम को याद करती हैं, अपने नेत्रों से, अपनी आंखों से, अपने दिल से लगाती हैं। और इस प्रकार वो नन्हे नन्हे पैर की जो जूतियां थी जो भगवान राम बचपन में पहना करते थे, उनको भी वो देखकर बहुत ज्यादा भावुक हो जाती हैं और अपने आंखों से लगा लेती हैं। फिर है माघ महीने में विरहिणी को क्या अनुभूति होती है, ठीक है। माघ के महीने में यहाँ पर विरहिणी को क्या अनुभूति होती है, बारह मासा के आधार पर बताइए। तो माघ महीने में बहुत भयंकर सर्दी पड़ती है, ठीक है। प्रियतम का जो मतलब वियोग है, जो अपने वो प्रिय से बिछड़ी हुई है, उसका दिन नहीं कट रहा भाई। माघ की वर्षा के समान उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे हैं जुदाई के। इन आंसुओं से भीगे वस्त्र उसके शरीर को बाण के समान चुभ रहे हैं, ये जो आंसू हैं। माघ के महीने में तेज हवा चलती है, ओलों की बारिश हो रही है, उसके जीवन को और भी ज्यादा कष्टप्रद बना दिया है। लेकिन ये जो प्रियतम का वियोग है उसके कारण उसका जीवन रसहीन हो गया है, उसके जीवन का रस ही चला गया है और धीरे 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 वो खत्म होती जा रही है। उसके शरीर जो है तिनके के समान हल्का हो गया है और वो इस दूरी, ये विरह की अग्नि में जलकर राख हो जाएगी और उड़ जाएगी एक दिन, ये बताया जा रहा है।
लेखक का रुझान और रुचि साहित्य की ओर कैसे बढ़ती गई, ये आपका प्रेमघन की छाया स्मृति से क्वेश्चन है। तो शुक्ल जी की जो रुचि हिंदी के नवीन एवं आधुनिक साहित्य के प्रति बढ़ती गई क्योंकि उन्होंने पंडित केदारनाथ के पुस्तकालय से किताबें ला लाकर पढ़ना शुरू किया था। लेखक जैसे जैसे बड़ा होता गया वैसे वैसे हिंदी का जो नया नया साहित्य है, नूतन साहित्य है, उसकी ओर उसका झुकाव बढ़ता गया और घर में भी भाई किताबें आती थी और वहां से साहित्य में उसका इंटरेस्ट बना रहता था। प्रस्तुत संस्मरण में लेखक ने चौधरी साहब के व्यक्तित्व के किन किन पहलुओं को उजागर किया है, चौधरी साहब का व्यक्तित्व कैसा था, इस बारे में क्या क्या बताया गया है। तो चौधरी साहब एक खासे रईस थे, हिंदुस्तानी रईस थे। उनका व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी बहुत आकर्षक थी, बाल उनके कंधे तक जाते थे, हर त्योहारों पर नाच रंग का वो आयोजन करते थे, उनकी हर एक अदा से रियासत और तबीयतदारी टपकती थी। वे छोटे से छोटे काम के लिए भी नौकरों पर निर्भर रहते थे। नौकरों के साथ संवाद या बात करने का उनका लहजा बहुत अच्छा होता था। बालक द्वारा इनाम में लड्डू मांगने पर लेखक ने सुख की सांस क्यों ली? बहुत बारी पूछा गया है भाई ये क्वेश्चन। तो बालक के पिता और उनके शिक्षकों ने बालक की स्वाभाविक प्रवृत्तियों का गला घोटने में कोई कसर नहीं छोड़ी, ठीक है, क्योंकि बालक का पिता क्या चाहता था कि भाई मेरा बच्चा पढ़ाकू बने, छोटी सी उम्र में ही, मतलब जो एक बचपना होता है वो छीन चुके थे भाई वो लोग। तो लेखक बैठा बैठा उस बालक के प्रश्नों को सुन रहा था और सोच रहा था कि क्या किसी बालक को जिसकी अभी खेलने खाने की उम्र हो उसे शिक्षा इस तरीके से मतलब दबाव डालना चाहिए उसके ऊपर। तो जब बालक ने लड्डू मांगा तो लेखक को लगा कि अभी भी चलो शुक्र है भाई, इसके अंदर बचपन मरा नहीं है, अभी बचपन है इसके अंदर, अभी भी इसको इस दबाव से निकाला जा सकता। तो इस तरीके से लेखक ने सुख की सांस भरी। फिर है बालक की प्रवृत्तियों का गला घोटना अनुचित है। पाठ में ऐसा आभास किन स्थलों पर होता है, उसकी प्रवृत्तियों का गला घोटा जा रहा है। तो ये कहां कहां पर आपको पाठ में ऐसा देखने को मिला है कि उसकी प्रवृत्तियों का गला घोटा गया है। तो देखो, बालक जब वार्षिक उत्सव के मंच पर खड़ा था, ठीक है, जब वार्षिक उत्सव चल रहा था तो बालक वहां पे खड़ा था, तब उसका मुंह पीला, आंखें सफेद और दृष्टि भूमि से उठ नहीं रही थी। जब बालक से इनाम मांगने को कहा गया तब बालक के मुख पर विलक्षण रंगों का परिवर्तन हो रहा था कि वो सोच रहा था मैं क्या बोलूं। कृत्रिम और स्वाभाविक भावों की लड़ाई की झलक बालक की आंखों में दिख रही थी कि वो उसकी आंखों में नजर आ रहा था कि इनाम में क्या मांगूं, बचपने की तरह एक लड्डू या फिर पढ़े लिखे की तरह कुछ और किताब वगैरह। तो ऐसे में पता चल रहा था कि वो उसका बचपना जो है उसका गला घोटा जा रहा है। लेखक ने धर्म का रहस्य जानने के लिए घड़ी के पुर्जे का दृष्टांत क्यों दिया? तो देखो, लेखक ने धर्म का रहस्य जानने के लिए घड़ी के पुर्जे का उदाहरण लिया क्योंकि उन्होंने घड़ी को केवल समय बताने वाली मशीन समझने तक ही सीमित ना मानकर घड़ी को खोलकर देखने, उसकी साफ सफाई, उसके पुर्जों के विषय में जानकारी हासिल करने का अधिकार सभी को होना चाहिए। ऐसे जो धर्म होता है, धर्म का जान, जो धर्म की इंफॉर्मेशन है वो सिर्फ गुरुओं के पास नहीं, आम से आम आदमी को भी पता होना चाहिए, अपने धर्म के बारे में ज्ञान आना चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन है, अनाड़ी के हाथ में चाहे घड़ी मत दो पर जो घड़ी साजी का इम्तिहान पास कर आया है उसे तो देखने दो। इसका क्या मतलब है?
तो इसका मतलब है ऐसी व्यक्ति से कोई काम मत करवाओ जो उसके बारे में ना जानता हो। यही स्थिति धर्म की भी है। जिस व्यक्ति को धर्म के बारे में पूरी जानकारी है उससे धर्म के बारे में पूछिए, किंतु जिसे तनिक भी ज्ञान नहीं है धर्म का, उससे तो आप धर्म के बारे में कुछ पूछिए ही मत। तो जिस तरह घड़ी साजी का इम्तिहान पास कर आया व्यक्ति खराब घड़ी को सही कर सकता है, वैसे ही धर्म की जानकारी जिसे होगी वो ही आपको धर्म के बारे में बताएगा। बड़ी बहुरिया का संवाद हर गोविंद उसके मायके तक क्यों नहीं पहुंचा सका? तो ये क्वेश्चन बहुत बारी आता है, अलग-अलग लैंग्वेजेस में भी आता है, तो आप समझ जाना वो यही पूछ रहा है। तो बड़ी बहुरिया की मानसिक पीड़ा और यातना हरगोबिंद जो संवदिया है वो समझ चुका था कि भाई बहुत परेशान थी जो बड़ी बहुरिया थी। उसके मायके पहुंचकर वहां का खुशनुमा वातावरण देखकर और आओ भगत को देखकर उसकी हिम्मत ही नहीं हुई, ठीक है, क्योंकि इससे हरगोबिंद को अपने गांव की इज्जत भी मिट्टी में मिलती दिख रही थी कि अगर वो बताएगा कि बड़ी बहुरिया के साथ ये सब होता है तो लोग क्या बोलेंगे, तो गांव की लक्ष्मी हमेशा के लिए गांव छोड़कर चली जाएगी। तो ये सब वो उसके मन में चल रहा था, इसलिए वो बताना नहीं चाहता था। संवदिया की क्या विशेषताएं हैं और गांव वालों के मन में संवदिया की क्या अवधारणा है? तो देखो, संवदिया वातावरण को सूंघकर ही संवाद का अनुमान लगा लेता है। जब वो जाता है तो वो देख लेता है कि क्या वो सामने वाला बताने वाला है। वो बहुत भावुक होता है, संवेदनशील होता है, समझदार होता है, ईमानदार होता है, दूसरों की मदद करता है। जो भी संवाद उसको सुनाया जाता है वो एज इट इज वैसा ही जाकर सुना देता है। पर गांव वाले उसके बारे में बहुत गलत समझते हैं, उसको निठल्ला, कामचोर, पेटू आदमी समझते हैं, जिसके आगे पीछे कोई नहीं है और ठीक है, और औरतों का वो गुलाम है, ऐसा लोग उसके बारे में समझते हैं। रोगी बालक के प्रति गांधी जी का व्यवहार उनके व्यक्तित्व की किस खूबी को दर्शाता है? तो देखिए, गांधी जी बहुत दयालु थे, बहुत दिल के अच्छे थे, रोगियों की सेवा करना वो अपना धर्म समझते थे। जब बच्चे के पेट में दर्द बहुत ज्यादा असहनीय हो रहा था तो वह सिर्फ बापू को ही बुलाने की बात कर रहा था कि बापू को बुलाओ। तो बापू का प्यार और सेवा जो बापू जी ने मतलब वहां पर करा, उसको देखकर वो ठीक हो गया। गांधी जी रोगियों की मनोस्थिति को भांप कर उनसे बहुत प्यार से बात करते थे। जिन रोगियों के पास लोग जाने से कतराते थे, जैसे तपेदिक का रोगी, ठीक है, या और भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं, वो गांधी जी खुद उनके पास जाते थे, उनकी देखभाल करते थे। यही बताता है कि उनका व्यक्तित्व बहुत अच्छा था। फिलिस्तीन के प्रति भारत का रवैया बहुत ही सहानुभूतिपूर्ण एवं समर्थन भरा था। यानी कि फिलिस्तीन के प्रति भारत हमेशा से अच्छा रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए, साम्राज्यवादी शक्तियों का हमने विरोध किया है। साम्राज्यवादी शक्तियां यानी कि इंग्लैंड, यूरोपीय देश जो छोटे देशों को अपना गुलाम बनाते हैं। तो ऐसे में भारत फिलिस्तीन का हमेशा से साथ देता है, क्योंकि फिलिस्तीन के ऊपर भी बहुत अन्याय हुआ था और इस अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाने वालों के साथ भारत की हमेशा सहानुभूति रही है। भारतवासी जो है हमारे, वो फिलिस्तीन के लोगों को अच्छा मानते हैं, आंदोलन जो वहां पर होता था उसका समर्थन भी करते थे। तो यहीं से हमें पता चलता है कि हमारा रवैया अच्छा था।
प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास, कहानी के आधार पर बताओ। तो देखो लघु कथा जो शेर है वहां से ये लाइनें ली गई हैं। तो इसमें बताया जा रहा है भोली भाली जनता और धूर्त सत्ता के बारे में। <clears throat> लेखक ये मानने को तैयार नहीं है कि शेर के मुंह में रोजगार का दफ्तर है, किंतु उसे बार बार यह विश्वास दिलाने का प्रयास किया जाता है कि शेर का मुंह ही सब दुखों का अंत है। तो शेर का मुंह हिंसा का प्रतीक है, ठीक है। और यहाँ सभी जानवर जानते हैं कि केवल विश्वास दिलाने पर वे स्वेच्छा से उस मुंह के अंदर जा रहे हैं। तो आज का सत्ताधारी और राजनीतिक वर्ग भी ऐसा ही है, वो लोगों का विश्वास हासिल करता है, लोगों को विश्वास दिलाता है नेता, बाद में नेता वही लोगों का शोषण करता है। समझ में आ गया आपको, यही बताया जा रहा है। चार हाथ कहानी का प्रतिपाद्य बताओ, चार हाथ में क्या बताया जा रहा है? तो चार हाथ जो है ये पूंजीवादी व्यवस्था को दर्शाता है कि मजदूरों का शोषण कैसे किया जाता है। तो पूंजीवादी अलग अलग तरीके से उपाय करके मजदूरों को पंगु बना देते हैं, यानी कि नए नए तरीके ढूंढते हैं उनको तंग करने के, और ऐसे में मजदूर विरोध करने की स्थिति में नहीं होते। वे तो मील के कुल पुर्जे बन मतलब कल पुर्जे बन गए हैं और लाचारी में आधी मजदूरी पर भी काम कर रहे हैं। वो बेचारे गरीब हैं, उनको आधा पैसा भी मिलेगा तो भी वो काम करेंगे। यही शोषण दिखाया जा रहा है इसमें। सांझा कथा का प्रतिपाद्य स्पष्ट कीजिए। तो जो सांझा कहानी है, सांझा में क्या है, उद्योगों पर कब्जा जमाने के बाद पूंजीपतियों की नजर किसान की जमीन पर और वहां के उत्पादों पर रहती है, और वो किसान को साझा खेती करने का लालच देते हैं, कहते हैं आधा आधा कर लो। फिर बाद में क्या करते हैं, जब फसल उगती है तो सारी हड़प लेते हैं, किसान को पता भी नहीं चलता और उसकी सारी कमाई हुई पूंजी, उसके जो है कमाई हुई जितनी भी चीजें होती है वो सब हाथी के पेट में चली जाती है, क्योंकि हाथी को ही उदाहरण के तहत यहाँ पर बताया गया है। और ये हाथी और कोई नहीं बल्कि समाज का सत्ताधारी, प्रभुत्वशाली, पैसे वाला वर्ग है जो किसानों को धोखे में रखता है, बाद में उनकी मेहनत को डकार लेता है। प्रकृति के कारण विस्थापन और औद्योगिकरण के कारण विस्थापन में क्या अंतर है? देखो प्राकृतिक विस्थापन अगर होता है, बाढ़ भूकंप कुछ समय के लिए आता है, आप वापस जा सकते हो। औद्योगिकरण का अगर विस्थापन हो गया, अगर वहां पे कोई फैक्ट्री लगाई जा रही है और आपको वहां से एक बार ही हटा दिया तो आप फिर वहां वापस नहीं जाते। आपकी संस्कृति, आपका परिवेश, आपके लोग हमेशा के लिए वहां से चले जाते हैं और औद्योगिकरण की आंधी में लोगों के घर उजड़ जाते हैं। दूसरा प्रश्न, यूरोप और भारत की पर्यावरण संबंधी चिंताएं कैसे भिन्न हैं? तो देखो यूरोप में पर्यावरण का प्रश्न है मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन बनाए रखना, जबकि भारत में यह प्रश्न है मनुष्य और उसकी संस्कृति के बीच। यानी कि भारत में क्या हो रहा है कि भाई लोगों के घर उजड़ रहे हैं, संस्कृतियां उजड़ रही हैं इस आज के टाइम में जो हम विकास कर रहे हैं, और यूरोप वगैरह वाले जो लोग हैं उनको प्रकृति की ज्यादा पड़ी है, मनुष्यों की ज्यादा पड़ी है, ठीक है। तो दोनों की चिंताएं थोड़ी थोड़ी अलग हैं।
तीसरा, औद्योगिकरण ने पर्यावरण का संकट पैदा कर दिया है, क्यों और कैसे? तो ये तो आप सभी जानते हो, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, क्या क्या प्रदूषण है जो नहीं होता, जो मतलब औद्योगिकरण से, तो आप ये लिख सकते हो अपनी भाषा में भी। देवदास का जो शीर्षक है उसकी सार्थकता बताओ। तो देखो, लेखिका ने कहानी का शीर्षक दूसरा देवदास सोच समझ कर रखा है, जो कि कहानी का कहीं ना कहीं एकदम सही सार्थक शीर्षक है, क्योंकि शरद चंद्र की एक रचना है देवदास, उसमें नायक देवदास जो है वो पारो पर अपना प्रेम लुटाता है और अंत तक यह प्रेम एक निश्चल रूप में जीवित रहता है। ऐसे ही दूसरा देवदास कहानी में जो संभव है वो भी पारो को प्राप्त करने के लिए बेचैन रहता है और बहुत ज्यादा शिद्दत से प्यार करता है, तो इसीलिए ये सही है शीर्षक। दूसरा प्रश्न, मनोकामना की गांठ भी अद्भुत है, अनूठी है, इधर बांधो उधर लग जाती है। तो इस कथन के आधार पर पारो की मनोदशा बताइए। तो देखो, पारो भी संभव से प्यार करने लगी थी भाई, हर की पौड़ी पर लड़के के साथ वो जो छोटी सी मुलाकात हुई थी उससे पारो भी हिल चुकी थी भाई, विचलित हो गई थी। वो मन ही मन उससे प्यार करने लगी थी और दोबारा उससे मिलना चाहती थी, और उसने भी कुछ ऐसी मनोकामना पूरी करने के लिए धागा बांधा था। उसे उम्मीद नहीं थी कि मनसा देवी में जो उसने मुराद मांगी है वो इतनी जल्दी पूरी हो जाएगी, और वो संभव से बहुत जल्दी मिली, और वो हैरान थी कि उसकी इच्छा इतनी जल्दी कैसे पूरी हुई। फिर अगला प्रश्न है, कुटज की जीवन जीने की कला से आप क्या प्रेरणा लेते हो? तो उसके माध्यम से लेखक ने मनुष्य की क्या कमजोरियां बताई हैं। देखो, कुटन की जो कुटज की जीवन जीने की कला से हमें यह प्रेरणा मिलती है कि हमें विषम से विषम परिस्थितियों में भी जीने की कला आनी चाहिए। कितना भी टाइम खराब हो आपको जीना आना चाहिए। हर हाल में जियो और मस्ती के साथ जियो, ये हमें कुटज बताता है। आत्मसम्मान के साथ जियो, जहां संभव हो अपना प्राप्य पाने का प्रयास करो, जो आप चाहते हो वो आप पाकर रहोगे। आपको पाताल से लेकर कहीं भी जाना पड़ जाए, किसी की चापलूसी मत करो, अपने मन पर कंट्रोल रखो, ईर्ष्या मत रखो, द्वेष की भावना मत रखो। अगला प्रश्न है सूरदास की झोपड़ी। अब हम अंतराल पर आ चुके हैं, तो हम 100 लाख बार बनाएंगे। इस संदर्भ में सूरदास का चरित्र हमें बताना है। तो पहला तो ये है कि हार ना मानने की प्रवृत्ति। इससे ये पता चलता है कि सूरदास के जीवन में कितनी भी प्रतिकूल परिस्थितियां रही हो, उसने कभी हार नहीं मानी, उसने दोबारा परिश्रम करने के लिए वो, वो रेडी रहा। कर्मशील और मेहनती, सूरदास एक मेहनती व्यक्ति है। अंधा होने पर भी उसने पैसे जमा कर लिए थे और वो आगे भी मेहनत करने से डरता नहीं है, कतराता नहीं है। प्रतिशोध की भावना से मुक्त, तो देखो सूरदास किसी से भी प्रतिशोध लेने की भावना नहीं रखता, बदला नहीं लेना चाहता था। भैरव ने बेशक उसके साथ गलत किया हो, पर सूरदास उससे बदला नहीं लेना चाहता था। निर्णय लेने की क्षमता, सूरदास किसी भी परिस्थिति में केवल मौन रहकर, मतलब शांत नहीं बैठा रहता था, तुरंत वो पॉजिटिव एक डिसीजन लेता था, एक निर्णय लेता था।
सहृदय एवं परोपकारी। सूरदास का दिल काफी कोमल था, सॉफ्ट हार्टेड था वो। स्वयं पर संकट आने का अंदेशा होने पर भी वो सुभागी को शरण देता था, बहुत ही ज्यादा मददगार था। और फिर है आशावादी दृष्टिकोण। मिठुआ खेल खेल में कह रहा होता है, बात चल रही होती है, उसका दोस्त कहता है कि भाई खेल में भी भला कोई रोता है, तो सूरदास वो सुनकर अपने भविष्य की ओर सोचने लगता है कि ये तो एक खेल है जिंदगी का, आगे बहुत कुछ करना है, तो वो अतीत को भूलकर भविष्य की ओर सोचने लगता है। फिर लेखक ने किन आधारों पर अपनी मां की तुलना बतख से करी? तो देखो, बतख की जो माँ होती है और जो मनुष्य की शिशु माँ हो, मतलब शिशु की माँ होती है, वो दोनों की तुलना करी है कि खतरों से बचाती है दोनों ही माँ ही। जो बतख होती है अपने पंख फैलाकर अंडों को दुनिया की नजरों से बचाती है, वैसे ही मनुष्य की माँ भी अपने बच्चों को दुनिया के खतरों से बचाती है। दूसरा है सतर्कता और कोमलता से देखरेख। जैसे बतख अपने बच्चों को अपनी पैनी चोंच से एकदम सतर्कता बरतते हुए कोमलता से अंडों को अपने पंखों के अंदर छुपाती है, वैसे ही छोटी माँ जो मतलब छोटी बच्चों की माँ होती है वो भी बच्चों को डांटते मारते समय ध्यान रखती है कि बच्चे को लगे ना। आने वाले खतरे को भांपना। बतख की माँ हमेशा चौकन्नी रहती है कि कोई भी खतरा आता है, कौवे वगैरह, तो वो हमेशा तैयार रहती है। वैसे ही मनुष्य की माँ भी हमेशा तैयार रहती है संकट से बचाने के लिए अपने बच्चों को। एक क्वेश्चन ये आता है यहाँ से, बच्चे का माँ का दूध पीना केवल दूध पीना नहीं होता। ये क्वेश्चन बहुत बारी पूछा गया है। तो लेखक के अनुसार देखो, बच्चे का माँ से जो संबंध होता है, जो नाता होता है, वो बहुत अद्भुत होता है। बच्चा जन्म लेते ही माँ का दूध भोजन के रूप में लेता है। जो नया बच्चा होता है, नवजात शिशु होता है, उसके लिए दूध अमृत समान होता है। बच्चा माँ से सिर्फ दूध नहीं ग्रहण करता, बच्चा को, बच्चे को सारे संस्कार भी मिलते हैं माँ के, जिससे बच्चे की पर्सनैलिटी और बच्चे का कैरेक्टर बनता है। बच्चा सुबकता है, रोता है, माँ को मारता है, माँ भी कभी-कभी मारती है, फिर भी बच्चा माँ से चिपटा रहता है। तो बच्चा माँ के पेट से गंध स्पर्श भोगता है, बच्चा दांत निकालने पर आ, मतलब टीसता है, यानी कि काटता है। तो ये सारी चीजें इसमें बता रखी हैं। धरती का वातावरण गर्म क्यों हो रहा है, इसके गर्म होने में यूरोप और अमेरिका की भूमिका लिखो। तो हमारी ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही है? औद्योगिक विकास के चलते, उद्योगों से, काल कारखानों से जो ये गर्म, मतलब आप कह सकते हो कि ये वातावरण गर्म हो रहा है धुएं से, ठीक है, जहरीली गैसें निकलती है जो तापमान बढ़ा देती है वातावरण का। यूरोप और अमेरिका की क्या भूमिका है? ये बड़े-बड़े देश हैं, ज्यादातर फैक्ट्रियां यहीं पर हैं, यही सारी ग्रीन हाउस गैसें निकालते हैं, हानिकारक गैसें जितनी भी होती हैं। फिर है वातावरण के गर्म होने से क्या हानि है? तो देखो, तापमान बढ़ रहा है, समुद्रों का पानी गर्म हो रहा है, धरती के ध्रुवों पर, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पर जो बर्फ जमी है वो पिघल रही है, मौसम का चक्र बिगड़ चुका है, पर्यावरण का जो पूरा असंतुलन हो रहा है। इसे रोकने के लिए क्या हो सकता है? हमें प्रकृति के विकास के लिए भी कुछ सोचना पड़ेगा कि प्रकृति को नुकसान ना पहुंचे। हमें ऐसा देखना पड़ेगा कि फैक्ट्री ऐसी लगाओ जिससे पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचे। जैसे बंजर धरती पर औद्योगिकरण करो, ठीक है, आप अच्छी खासी उपजाऊ भूमि पर फैक्ट्री लगा रहे हो तो कहीं ना कहीं पर्यावरण को नुकसान है ना, उस उपजाऊ भूमि पर खेती हो सकती है। जो भूमि बंजर है वहां पर फैक्ट्रियां लगाओ जाकर, जंगलों को क्यों काट रहे हो? तो ये सब है इसमें।
आज की सभ्यता इन नदियों को गंदे पानी के नाले कैसे बना रही है, आपको बताना है। तो आज की सभ्यता के अनुसार हम नदियों को माता नहीं मानते, बल्कि हम उसको उपयोग की वस्तु समझ रहे हैं। उसमें कूड़ा कचरा फेंकते हैं, पूजा की सामग्रियां उसमें बहा देते हैं, काल कारखानों से जो मतलब कल कारखाने फैक्ट्रियां जो होती हैं उसे केमिकल पानी, गंदा पानी, केमिकल वाला पानी सारा नदियों में फेंक देते हैं, जिससे नदी का पानी भी जहरीला हो रहा है। फिर आज के इंजीनियर ऐसा मानते हैं जैसे पुराने वाले जो लोग थे उनके पास ज्ञान ही नहीं था, ये भी क्वेश्चन आता है। तो आज के इंजीनियर पश्चिमी शिक्षा को ही ज्यादा ऊपर मानते हैं, वेस्टर्न एजुकेशन को। उनका मानना है कि ज्ञान जो है, जब एक पुनर्जागरण का टाइम आया था वेस्टर्न कंट्रीज में, वहां से हमें ज्ञान मिला है, जो रेनेसा का टाइम था। लेकिन हमारी भारतीय सभ्यता, हमारा इतिहास, हमारी संस्कृति के बारे में उन्हें पता ही नहीं है। जो पानी को रखने की चीजें आज हम पश्चिमी देशों से सीख रहे हैं, वो तो हमारे यहाँ पर विक्रमादित्य, भोज, मुंज, ये ऐसे ऐसे राजा थे जिन्होंने ये पश्चिमी देशों के विकास से पहले ही भारत में ये सब बनवा लिया था। तो ये सब है। तो ये important question थे जो मैंने आपको बताए हैं। पूरा इसको अच्छे से पढ़ लेना, सैंपल पेपर की वीडियो देख लेना, आपका काम बहुत अच्छे से बन जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट बॉक्स में आप बताएं वीडियो कैसी लगी। ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।